आसलाम वालेकूम बिसमिल्लायर्मान रहीम हमारा बेसिस व केमिस्ट्री चल रहा था आज हम गेमिकल बॉंडिंग में डिसकस करेंगे अटॉमिक स्ट्रॉक्चर से डिलेट हम जितने भी हमारी बेसिक्स बनती हैं जो हमारी अब्जेक्टिव इंपोर्टेंट है या पर हमारे क्वेस्टिंज की हिसाब से इंपोर्टेंट हैं वह हम सारा कुछ डिसकस करेंगे बेसिक्स व केमिस्ट्री में ठीक है हमने मैटर डिसकस कर लिया हुआ है ऐलेमेंट्स डिसकस कर लिया हुआ है प्रिवियस लेक्चर में और हमने आज कंपाउंट्स डिसकस कर लिया हुआ है इंटन मॉलिकुल हम इंटन एंटन भुमलिक्त पिजान हों था हुआ ह्र..анаमें कंपाॉंटस के मिकलद को हुआ है आह और हमारे दित्यार पुर्लापेशन करें की पूरPonts करते हैं only one kind of atoms है, then compounds हम आज डिसकस करेंगे, two or more kinds of atoms में हमारे पास compounds आता है, mixture to have a combination of two or more elements of compounds, compounds के भी आगे further mixing करें तो हमारा mixtures आता है, यह most complex है, यह जितनी हमारे basics में elements, atoms, molecules चल रही है, then compounds आता है, complex और सबसे more complex आता है, हमारे पास mixtures, ठीक है, यह हम आज डिसकस करेंगे, compounds and mixtures, compound, what is compound compound, compound की different points wise definition लिखते हैं, और यह पर कोई A की specifically definition लिखते हैं, जो आपको clarify कर दे, सारा कुछ A की point में clarify कर दे, ठीक है, atoms of different elements combined together to form chemical compounds, यह पर chemical substances that are made up of two or more elements, or chemically bound together in a fixed ratio, fixed ratio में आपके two or more elements आता है, तो हमारे पास क्या complex form बन जेगी, compounds, elements combined together to form compounds, and elements lose their individual properties, and gain new properties, like उनकी अपनी जो individual properties होती हैं, वो खतम हो जाती हैं, लेकिन compound की अपनी specific new properties आताती हैं, ठीक है, then compounds cannot be separated by any physical methods, किसी भी physical methods बगार से separation नहीं होती, chemical reactions बगार से separation हो सकती है, physical methods में like spectroscopy, chromatography बगार आते हैं, chemical reactions में हमारे heating आती है, boiling बगार आती है, और जितने में बड़े-बड़े हैं, radiation related आते हैं, वो सारे हमारे chemical reactions में आते हैं, ठीक है, chemical formula होता है, हर chemical compound का एक formula होता है, they have own symbolic representation, like water का H2O होता है, methane का CH4 होता है, यह सारा atomic proportions के accordingly, उनकी chemical formula आताते हैं, chemical bonding में हमारे पास क्या आता है, chemical bonding क्या है, bonding जो है, linkage आता है, binding आता है, different compounds की, different elements की आपस में, जो binding होती है, attraction होती है, connection होता है, वो किसके थो होता है, chemical bonding के थो होता है, link elements together to form complex molecules, several attractive forces that serve to bind atoms together to form compounds, ठीक है, variety of interactions होती है, that hold atoms together in a chemical compound, connections कुछ भी आप लग सकते हैं यह बेसिकली क्या है फोर्स ऑफ अट्रेक्शन है बिट्विन डिफरेंट आटम्स जो के उनको आटम्स को होल्ट टुगेदर रखती है इन केमिकल कंपाउंड फॉर्म में और मॉलेक्यूल के फॉर्म में उसको कम्माइन करके रखती है उनको स्टेबलाइजेशन करानी होती है तो स्टेबलाइज द लोएस्ट इनरजी इलेक्ट्रोनिक कॉंफिगूरेशन ठीक है ओक्टेट रूल के अकॉर्डिंग आपके लास्ट वाले में लास्ट वैलेंस चेल में आपके एट इलेक्ट्रों कंप्लीट होने चाहिए यह किस्से ह यह कि व besteht हैं लूजिंग उelेक्ट्रों गैनिग एलेक्ट्रों आपर शैरीइशन एरीजिप्रेछन ऑन पॉर्डिंग द लोडिय में ऐतों यह कि वे ईजपिया चाहिए कि आखेडशन क्यार्वार जाओं पॉीं स्टेबलाइज सेवड़ कंपॉंड समबन कंपॉंड़ के यह सारा कुछ आपके compounds में आता है ठीक है types of bonds हमारी basically जो बनती है वो ionic and covalent है और coordinate covalent जो है वो हमारी covalent की polar की type है लेकिन यह as a separate type भी consider की जाती है वैसे यह basically जो है वो polar covalent bond है ionic covalent coordinate covalent के metallic metallic हिस्दी किसी किसी जगा पर discuss होती है वैसे commonly जो हमारी है वो ionic and covalent discuss होती है ठीक है ionic bond क्या है atoms with large electronegativity differences transfer electrons to form ions then ions are attracted to each other via ionic bonds electronegativity differences की basis पे electron transfer होता है between two atoms जो के फिर ions की form अक्तियार कर लेते हैं जो ions होते हैं उनकी attraction binding attraction जो होती है ionic bonds ठीक है जो atoms हमारे जो हैं वो lose करते हैं electron मतलब like donate करते हैं वो positively charge हो जाते हैं उनको के tines मोलते हैं जो gain करते हैं electron को negatively charge हो जाते हैं वो anion होते हैं मैं diagramatically भी show कर दूंगी oppositely charged ions attract each other why ionic bonds तो basically positive or negative charges है वो आपस में oppositely charges है और attract करेंगे और जो overall हमारा charge हो जाएगा compound का वो neutral हो जाएगा positive and negative balance ही जाएगा ठीक है must balance ही जाएगा charges जो है वो balance जरूर होने जाहिए compounds में ठीक है examples में हमारे पास reactions आजाते है metals with non-metals के diagramatically यह हमारे पास NHCl का reaction आजाता है sodium की balance shell में हमारे पास one electron है और chlorine में seven है ठीक है तो हमारा donating one जो है वो हमारा negatively charge हो जाएगा so being the donating one as a donor sodium will get the positive charge and the acceptor one will be chlorine will get the negative charge ठीक है covalent bond हमारे पास क्या जाता है covalent bond जो हमारा है वो basically sharing आजाती है वो transfer हो गया था यहां पर mutual sharing of electrons between two atoms हमारे पास covalent bond consider क्याता है attraction between two or more atoms which involves the sharing of one or more electrons to help each atom satisfy the octetule octetule में आपको बता दू हमारा octetule क्या है जो हमारा valence shell है उसमें 8 electrons पूरे होने चाहिए उसे octetule बोलते हैं usually formed between the two non-metals non-metals में बनाया जाता है और जो ironing था वो metals in non-metals में ठीक है ठीक है on the basis of electronegativity differences electronegativity के basis पे polar and non-polar होते हैं polar पूलर में हमारे पास unequal sharing होती है non-polar में equal sharing होती है और polar में electronegativity जाता हुती है difference जो हता है जाता होते है और non-polar में same electronegativity होती है उसमे Hey 1 element होता है इसमें electrically neutral star раст होता है थीक है hydrogen chloride है hydrogen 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 हो स्ब्राइड है हो यह hydrogen hydrogen डबल में two pair of electrons shared होते हैं, representation one, two, three lines के accordingly होती है और जो हमारी triple में है, वो हमारी sharing of three electron pairs होती है ठीक है, यह हमारी single, double and triple की examples हैं, diagramatically वाटर में देखें, आप hydrogen और oxygen के दिम्यान में only one pair, one pair means two electrons sharing, ठीक है और जो carbon dioxide है, उसमें हमारे पास two two pairs shared हो रहे हैं, two pink, two green, ठीक है यह हमारे पास four electrons आता है, two pink, two green आगे है, इदर हमारे पास यह हो रहे है, carbon and oxygen के दिम्यान में हो हम double bonds बोन्स पोछते हैं, और triple bonds में हमारे पास three electron pairs share हो रहे हैं, मतलब total number of electrons हमारे पास जो share हो रहे हैं, वो हमारे six है, वो triple bonds आगे, यह types of covalent bonds of the basis of electron sharing आती है, then हमारे पास coordinate covalent bond आता है, यह हमारी third type आती है, यह हमारी basically polar covalent bonds है, in which both electrons come from the same atom, ठीक है, एक ही atom अपना pair donate कर रहा होता है, ठीक है, उसे as a donor बोलते है, the atom which is donating the electron pair is donor, और वो positively charged होता है, जो acceptor होता है, वो negatively charged होता है, ठीक है, इसमें हमारे पास bonding ऐसे होती है, NH3, ammonia और boron triac fluoride ले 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 लें, तो इसमें हमारे पास, then ammonia जो हमारे पास positive recharge होतेगा, जहां पे हमारा N पे positive charge आतेगा, और nitrogen पे positive charge, और B पे हमारा negative charge आतेगा, क्योंकि वो donor है और वो acceptor है, उदर से pair of electron, two electrons का pair, इदर B में share हो रहा है, ठीक है, यह हमारी sharing आतेगा है, आइनिक में हमारी transfer आतेगा है, इसमें हमारी sharing आतेगा है, ठीक है, यह coordinate covalent bond हो गया, metallic bond जो है, उसमें हमारे पास आती है, forces that hold atoms together in metallic substances, these substances possess closely packed atoms, maintaining regular shape, regular structure of the metals, giving them shiny luster, property, malleability, conductivity, यह सारी जो properties है, वो metallic substances की किस basis पे है, कि वो बहुत ही closely packed है, और उन atoms को किसने held together किया हुआ है, वो metallic bonds से held together है, ठीक है, और एक regular structure है, उनका regular shape है, बहुत ही tightly packed है, इसमें, इसमें जो electron shells है, वो हर atom की दूसरे neighboring atoms के साथ overlap हो रही होती है, bundle of shells are overlapping with a large number of neighboring atoms, two tightly packed है, ठीक है, इतने जादा tightly packed हैं, कि वो आपस में shells, जो है, overlap हो रही होती है, electrons की, ठीक है, bond, वो valence shell आदाती है, bond strength जो है, जो हमारी basically की base पे है, localized electrons की base पे और positive cations, metallic atoms में उनकी base पे है, यह mostly metallic compounds, metallic substances होते हैं, उसमें हमारी metallic bonding पाए जाती है, यह हमारे positive positive वाले जो हैं, वो हमारे पास charged cations है, positive cations और जो pink pink reddish से हैं, वो delocalized electrons हैं, delocalized electrons की मैं आपको नेचे बता दूगी कि यह क्या होते हैं, जो कि बिलकुल भी localized नहीं होते, यह ऐसी ही metal में होते हैं, किसी atom के specific नहीं होते हैं, मिक्सचर हमारे पास आता हैं, हमने आज compound discuss किया है, मिक्सचर में हम slightly discuss करेंगे, जो आपके paper के accordingly suitable हो, बहुत ही comprehensive समय आपको बताऊंगी, मिक्सचर किया है, physical combination of two or more substances, physically combined structures that can be separated back into the original components, को इसमें energy change, physical chemical change बगार नहीं होते हैं, को हम separate back कर लेते हैं, physical methods के through, chromatography के through like different oils and different waters, different colors बगार को हम अगर filter paper पे chromatography हम करें, तो उनकी separation हो जाती है, physical methods से भी separation हो जाती है, और यह आपस में एक दूसरे के साथ chemically bonded together भी नहीं होते, और यह easily separatable होते हैं, ठीक है, ताइबस में हमारे पास homogenous and heterogeneous mixers जाताती हैं, homogenous mixers जाताती हैं, homogenous mixers जो हमारे having uniform composition, same properties होती है, single phase होता है, like अगर आप alcohol को पानी के साथ मिलादें, तो आपकी mixing same होती है, homogenous हो जाती है, uniform composition रहती है, equally molecules combined रहते हैं, ठीक है, और जो composition gun powder की है, like sulfur, carbon and sodium nitrate, जो है, वह सारी all powdered form, powdered form में है, एक ही phase है, single phase, सारे जो मिलेंगे, तो वह homogenous mixers जाताएंगे, जो हमारे multiple phases वाले होंगे, two or more phases वाले होंगे, hydrogenous होंगे, कोई uniformity नहीं होगी, कोई नीचे बैठा होगा, कोई उपर होगा, floating position में होगा, और इनकी properties भी different होती है, like oil and water के mix करते हैं, तो वह दुन आपस मिक्स नहीं होती है, oil उपर बैठा जाता है, water नीचे होता है, ठीक है, उनकी different layers बन जाती है, जो कि combined नहीं होती है, ठीक है, के इनोंने बताया है, homogenous and heterogeneous mixture का, like heterogeneous में नीचे, बैठी हैं, for example, अगर green वाले जो हैं, water और परपक वाले जो हैं, वह मारे पास oil है, तो ऐसे separately बैठ जाएंगे, homogenous mixture में अगर आप alcohol और water को ले लें, तो आपका equally uniformity रहती है, पूरे के पूरे mixture में, उपर से नीचे तक, वह सारा all mixed, आपको नजर आता है, objective points में अगर आप देख लें, तो आपके पास, आज मैंने थोड़े से upload किया है, okay, tool क्या है, tendency to attain a maximum eight electrons in the valence shell, valence shell जो है, outer orbital है, आपका atom का, और the valence electrons हैं, जो के outer orbital में exist होते हैं, revolving around the nucleus, सबसे outer वाले shells में होते हैं, उसे valence electrons भोलते हैं, electronegativity जो है वो है, atoms और ions की tendency जो के attract करते हैं, electrons को, electron attraction आ जाती है और negatively charge in high-end form करते हैं, और वो electron donation आ जाती है positivity में और वो positive charge, ketines form करते हैं, ठीक है, de-localized electrons क्या हैं, जो किसी भी item से belong नहीं करते हैं, ऐसे ही आपके metallic surfaces वगारा पर पढ़े होते हैं, de-localized होते हैं, कोई localized नहीं होते हैं, किसी specific item से belong नहीं करते हैं, ठीक है, इंशाला कल मैं आपको detail में इनकी separation बता दूँए, सारी bonding्स की, अलाहाफ़,